नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके खास चैनल रिटेड में। आज मैं लेकर आपके सामने एस चांद स्कूल की पेशकश physics for class tenth part first के नाम से है, क्योंकि जो पार्ट सेकंड आता है वो आता है केमिस्ट्री का और पार्ट थर्ड आता है बायोलॉजी का। काफी ज्यादा डिमांडेबल बुक है। अगर आप क्लास टेंथ में पढ़ते हैं, सीबीएसई के स्टूडेंट है, किसी प्राइवेट बोर्ड में पढ़ रहे हैं, उस स्थिति में Lakhmir Singh और मंजीत कौर की जो फिजिक्स है या कोई भी साइंस की बुक है बहुत ज्यादा फेमस है। आज इस बुक का रिव्यू करेंगे और देखेंगे क्या खास है इस बुक में। आपको हम बता दें कि जो इसके नए एडिशंस आते हैं या ओल्ड एडिशंस होते हैं उनमें कोई खास डिफरेंस नहीं आता, बस प्राइस थोड़ा हाई कर दिया जाता है और कुछ क्वेश्चंस ऐड कर दिए जाते हैं। तो अगर आपको ओल्ड बुक मिल रही है तो आप ओल्ड बुक ही लीजिए, आप न्यू बुक पर पैसा खर्च मत कीजिए। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के किए। ये science for tenth class part one है, physics Lakhmir Singh and Manjit Kaur और एस चांद स्कूल्स की ये पब्लिश की गई बुक है। आपको बता दें कि एक्चुअली नई बुक मैंने ऑर्डर की थी और नई बुक अब तक नहीं पहुंची है, तो एक ओल्ड बुक मुझे मिली जिसका मैं रिव्यू कर रहा हूं। कोई खास अंतर नहीं है दोनों बुक्स में। एक्चुअली इस बुक की डिमांड बहुत ज्यादा है मार्केट में, तो इसका मिलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के किए आज का रिव्यू और चेक करते हैं क्या खास वास्तव में इसमें इतना दम है जितनी इसकी डिमांड है। चलिए शुरू करते हैं। पहले बात कर लेते हैं इसके प्राइस टैग की। प्राइस टैग की अगर बात करूं तो एमआरपी है इसका चार सौ पचानवे रुपए और लगभग <clears throat> तीन सौ नब्बे से लेके चार सौ बीस तक ये आपको देखने को मिल जाती है। बात करें इसमें नंबर ऑफ पेजेस की, तो इसके अंदर आपको अगर मॉडल पेपर्स को हम हटा दें तो तीन सौ पचास और यहाँ के अगर पेजेस हम गिने तो लगभग लगभग तीन सौ पचहत्तर पेज आपको इसमें देखने को मिलते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके अंदर के मटेरियल की, क्या क्या मटेरियल इसमें प्रोवाइड कराया जाता है, क्या क्या चीजें इसमें आपको देखने को मिलती है। चलते हैं आगे, बात करते हैं सबसे पहले इसके अंदर शुरुआत कहां से होती है। जो राइटर है इसके Lakhmir Singh और मंजीत कौर, उनके बारे में यहां पर बताया गया है। एक ओपन लेटर उनके द्वारा लिखा गया है। यहां पर Lakhmir Singh और मंजीत कौर के द्वारा कौन कौन सी बुक्स लिखी गई है उनकी एक लिस्ट दी गई है। ये क्लास वन से बुक्स लिखते आए हैं और क्लास टेन तक की बुक्स ये लिखते हैं। यहाँ पर कंटेंट दिया गया है, इस बुक में आपको क्या-क्या कंटेंट देखने को मिलने वाला है आपको हम बता दें। कंटेंट्स की बात करें तो पहले चैप्टर का नाम है और उसके बाद सारे के सारे टॉपिक्स यहाँ पर दिए गए हैं। लेकिन अगर मैं चैप्टर के नाम पढ़ने के साथ साथ ये टॉपिक्स भी यहाँ पर रीड करना शुरू कर दूं तो वीडियो काफी लेंथी हो जाएगी। मेरा तो फायदा है, वीडियो लेंथी होगी, ज्यादा व्यूज आएंगे, ज्यादा वॉच टाइम मिलेगा, लेकिन नुकसान आपको मिलेगा, आपका वेस्टेज ऑफ टाइम हो जाएगा। तो इसके लिए शॉर्टकट यही है, मैं केवल चैप्टर के नाम पढ़ूंगा, और आप जो हमारी वीडियो होती है वो हमेशा मैं फोर के में अपलोड करता हूँ हाईएस्ट क्वालिटी में। आप फोर के में अनेबल कीजिए वीडियो की क्वालिटी और यहाँ से आप जूम करके सारे के सारे टॉपिक वीडियो को रोक रोक के देख सकते हैं कौन कौन से टॉपिक इसमें इंक्लूड किए गए हैं। और अपने सिलेबस से मैच कर लेना। तो अगर आप किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी भी कर रहे हैं उस सिचुएशन में भी आप एक बार सिलेबस से इसके टॉपिक्स को मैच जरूर कर लेना। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के किए। <clears throat> सबसे पहले इलेक्ट्रिसिटी, उसके बाद magnetic effect of electric current, chapter third है आपका sources of energy, chapter four है reflection of light, chapter five refraction of light, chapter six the human eye and the colourful world. Last में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस मिलते हैं based on practical skills in science, मतलब फिजिक्स। इसके बाद आपको NCERT book questions and exercise मिलती है विद आंसर्स, और लास्ट में आपको वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस मिलते हैं विद आंसर्स। किस पेज नंबर पे है, पेज नंबर इनके सामने दिए गए हैं। लास्ट में इन्होंने एडवर्टीजमेंट किया हुआ है अपनी अदर दो पार्ट का, पार्ट टू और पार्ट थ्री का, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का, जिनका रिव्यू भी हम ऑलरेडी कर चुके हैं क्लास टेंथ की बुक का। आप बुक रिव्यू की प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। आगे चले तो यहां पर आपका जो लेटेस्ट सीबीएसई का सिलेबस है फिजिक्स का, वो यहां पर दिया गया है। एक बार फिर भी लेटेस्ट सिलेबस से आप मैच जरूर कर ले, तो माइनर से चेंजेस हर साल होते रहते हैं। बात करते हैं यहां से अब चैप्टर के पैटर्न की बात करें, चैप्टर का पैटर्न किस प्रकार का है। सबसे पहले चैप्टर का नाम आएगा इलेक्ट्रिसिटी, और यहां से एक छोटा सा इंट्रो पैराग्राफ आपको देखने को मिलता है। मोस्टली दो तरह के डायग्राम का प्रयोग किया गया है, एक एक रियल डायग्राम का और दूसरा एनिमेटेड डायग्राम का। जहां पर चीजें ज्यादा अच्छे से समझ में आए उसके अकॉर्डिंग ही डायग्राम प्रयोग किए गए हैं। जैसे यहां पर रियलिस्टिक डायग्राम का प्रयोग किया गया है, जो वास्तविकता का मतलब डायग्राम है उसका प्रयोग किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट हेडिंग है types of electric charge. Electric charge कितने टाइप के होते हैं उनके बारे में डिटेल में बताया गया है। जैसे ये टॉपिक खत्म होता है तो यहां पर एक सैंपल प्रॉब्लम आपको देखने को मिलती है जो एनसीईआरटी बुक क्वेश्चन है। सैंपल प्रॉब्लम आपके इस टॉपिक से जो आपने टॉपिक अभी हाल में पढ़ा है उससे रिलेटेड है, और यहां पर उनका सॉल्यूशन भी दिया हुआ है। और सॉल्यूशन करने के बाद जो आपको चीज बोल्ड लाइन में, मतलब कि मोटी कलम से देखने को मिलेगी, वो बहुत इंपॉर्टेंट होगी, उसको आप अवॉइड बिल्कुल ना करें। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक शुरू होता है। देखिए यहाँ पर एनिमेटेड डायग्राम दिए गए हैं जिससे आप चीजें और अच्छे से समझ सके, और चीजों को और ज्यादा अच्छे समझाने के लिए इन्हीं डायग्राम को देखो, ये स्विच है, थ्री पिन प्लग है, यहाँ पर ये रियल में दिखता कैसे है वो यहाँ पर दिखाया गया है ताकि बच्चे इसको रियल लाइफ से रिलेट कर पाए।
बोल्ड लाइन में जो लिखा है बता चुका हूं, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, उसको अवॉइड ना करें। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, जो तिरछी लाइन में लिखी जाएगी वो मोस्टली डेफिनेशन होगी। इसके बाद ये टॉपिक खत्म होने के बाद फिर से एक सैंपल प्रॉब्लम आएगी और यहाँ पर इसका सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। फिर सैंपल प्रॉब्लम टू आएगी, फिर उसका सॉल्यूशन यहाँ पर मिलेगा। साथ में एक क्यूआर कोड मिलेगा जिसे स्कैन करके आप चीजों को और अच्छे से समझ सकते हैं। जैसे ही एक टॉपिक पूरा फिनिश हो जाएगा उसके बाद उससे रिलेटेड वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस मिलेंगे, उसके बाद आपको शॉर्ट क्वेश्चंस मिलेंगे, उसके बाद आपको लॉन्ग क्वेश्चंस मिलेंगे, फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस मिलेंगे, फिर आपका high order thinking skill H O T S questions मिलेंगे और लास्ट में आपको आंसर देखने को मिलेंगे इन क्वेश्चंस के। जो शॉर्ट क्वेश्चंस है, जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है, उनके आंसर आपको देखने को मिलेंगे। लॉन्ग क्वेश्चंस के आंसर आपको खुद सर्च करने पड़ेंगे, आपको बुक को खुद पढ़ना पड़ेगा, तभी आप उनके आंसर फाइंड कर सकते हैं। इस बुक में उनके आंसर आपको देखने को नहीं मिलने वाले। आगे चले, नेक्स्ट टॉपिक इलेक्ट्रिक करंट आ चुका है। इलेक्ट्रिक करंट के बारे में पूरी डिटेल में चीजें बताई गई है, फिर उससे रिलेटेड सैंपल प्रॉब्लम दी गई है। फिर नेक्स्ट टॉपिक आ चुका है, चीजों को अच्छे से समझाया गया है। फिर जब ये टॉपिक पूरा खत्म हो जाएगा इलेक्ट्रिक करंट का, तो यहाँ पर उससे related very short questions answer, फिर यहाँ पर शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, फिर यहाँ पर लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, फिर एच ओ टी एस क्वेश्चन, और लास्ट में इनके आंसर देखने को मिलते हैं। जो शॉर्ट जिनके एक एक वर्ड में आंसर है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। जैसा ओम्स लॉ आपको देखने को मिलता है, फिर उससे रिलेटेड आपको sample problem one, sample problem two, sample problem three, एक तरह के एग्जाम्पल्स आप कह सकते हैं। फिर नेक्स्ट सब टॉपिक आता है, चीजों को डायग्राम का तो भरपूर प्रयोग किया गया है जिससे चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हो। फिर इस टॉपिक से related very short questions, short questions, long questions, multiple choice question और एच ओ टी एस क्वेश्चंस, और लास्ट में इनके आंसर आपको देखने को मिलते हैं। फिर नेक्स्ट टॉपिक आपको देखने को मिलता है। यही पैटर्न हर एक सब टॉपिक में यूज किया गया है कि पहले तो टॉपिक है, फिर उसके सैंपल प्रॉब्लम्स है, उसके बाद उसके वेरी शॉर्ट, फिर शॉर्ट, फिर लॉन्ग, फिर मल्टीपल चॉइस, फिर एच ओ टी एस क्वेश्चंस है। और यही पैटर्न आपका यूज किया गया है पूरे चैप्टर के अंदर। अब जैसे ही आपका चैप्टर फिनिश होता है तब आपको क्या देखने को मिलता है वो बता दें आपको। Electric power, heating effect of current, जी हाँ ये देखिएगा। जैसे ही आपका चैप्टर फिनिश होता है तो सेम वही pattern, very short, short, long, multiple choice, H O T S और आंसर, फिर नेक्स्ट चैप्टर आपका शुरू होता है। कहने का मतलब है आपको चैप्टर के लास्ट में किसी प्रकार की समरी देखने को नहीं मिलती। पॉइंट नंबर एक, जो क्वेश्चंस है, जो प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चंस है वो आपको टॉपिक वाइज मिलेंगे, चैप्टर के लास्ट में नहीं मिलेंगे, वो टॉपिक के लास्ट में मिलेंगे। पॉइंट नंबर टू, जो शॉर्ट क्वेश्चंस है जिनका वन वर्ड आंसर है उनके आंसर तो इसमें दिए रखेंगे, लेकिन जिनके आंसर थोड़े बड़े हैं उनके आंसर आपको खुद सर्च करने पड़ेंगे चैप्टर के अंदर से। पॉइंट नंबर थ्री, अब बात करें अगर यही पैटर्न पूरी बुक में यूज किया गया और लास्ट में आपको कुछ मॉडल टेस्ट पेपर दिए गए हैं जो बिल्कुल ऐसे बनाए गए हैं जैसे सीबीएसई के पेपर आते हैं। आपकी प्रैक्टिस के लिए आप तीन तीन घंटा लेकर इनकी प्रैक्टिस अच्छे से कर सकते हैं। तो ये था Book Review Physics का by Lakhmir Singh and Manjit Kaur for class tenth. और रेटेड पर अगर रेटिंग की बात करूं तो मैं इस कलरफुल बुक को दूंगा पांच में से पांच की रेटिंग। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे प्लीज लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि इस प्रकार के बुक रिव्यू का वीडियो हम आपके लिए लेकर आते रहे। Thank you so much for watching this video.